दोस्तों, यह कहानी कमलपुर जंगल की है। उस जंगल में kalu kauwa रहता था। वह बहुत आलसी था। वह अपना दाना लाने भी खुद नहीं जाता था। वह जंगल के पक्षियों को डरा धमका कर उनका दाना मंगवाता था। उस जंगल में दाने की बहुत कमी थी। पक्षियों को अपने लिए ही दाना बड़ी मुश्किल से मिलता था। उस जंगल में चारू चिड़िया अपने बेटे के साथ रहती थी। चारू चिड़िया बहुत मेहनती थी। वह मेहनत करके अपना दाना जमा करती थी। एक दिन चारू चिड़िया दाना जमा करने जा रही होती है, तभी उसे kalu kauwa रोक लेता है।
अरे कालू कौवे, आपने मुझे यहाँ पर क्यों रोका है?
मुझे तुमसे एक ज़रूरी काम है। मैंने बहुत से पक्षियों से कहा है कि मेरे लिए दाना जमा करके लाओ, मगर वह पक्षी अपने लिए ही दाना नहीं ला पाते। मैंने सुना है कि तुम बहुत मेहनती हो, तो तुम क्या मेरा काम करोगी? क्या मेरे लिए कुछ दाना लेके आ जाओगी?
अरे नहीं कालू, मैं बहुत मेहनत से अपने बेटे के लिए दाना जमा करके लाती हूँ। मैं तुम्हारे लिए दाना नहीं लाऊंगी।
देखो चारू, दाना तुम अपने लिए और अपने बेटे के लिए जमा कर रही हो, वो आज से मेरे लिए जमा करना। अगर तुम ऐसा नहीं करती तो मैं तुम्हारे बेटे को मार दूंगा। अगर तुम चाहती हो कि तुम्हारा बेटा जिंदा रहे तो तुम दाना जमा करके ले आ जाना। फिर क्या था, चारू अपने बेटे की जान बचाने के लिए कौवे के लिए दाना ढूंढने जाती है। फिर काफ़ी देर मेहनत करने के बाद उसे दाना मिल जाता है।
अरे इतनी देर मेहनत करने के बाद मुझे इतना सा ही दाना मिला है और मुझे यह दाना कालू कौवे को देना होगा। और मैं और मेरा बेटा क्या खाएंगे? अगर मैं यह दाना कालू कौवे को नहीं दूंगी तो वह मेरे बेटे को मार डालेगा।
फिर क्या था, चारू अपने बेटे की जान बचाने के लिए वह दाना कालू कौवे को दे देती है।